इस महिने होगी विकी और कट्रीना की शादी डेस्टिनेशन वेडिंग के लिए तयार हुआ ये पावर कपल सगाई के बाद अब शादी की खबरों ने पकड़ा है जोर वेल अगर आप भी विकी और कट्रीना के फांस है तो देखिए ये पूरी खबर टाइगर त्री की शूटिंग खथ होने के बाद कट्रीना के फांस को मिलने वाला है एक जबरदस सर्प्राइज क्योंकि बी टाउन की गलियारों में खबरे उड़ रही है कि विकी और कट्रीना इसी साल दिसंबर के महिने में शादी करने माले है जी हाँ लाइफस्टाइल एशिया में छपी एक खबर के मुताबिक विकी और कट्रीना ने इस साल दिसंबर के महिने में शादी करने का फैसला लिया है जबकि ये दोनों राजस्तान के उदैपुर में शादी करेंगे जिसके लिए तयारिया भी शुरू हो चुकी है वही इस शादी में दोनों के परिबार वाले ही शामिल होंगे हाला कि उनकी रिपूर्ट में ये साफ नहीं किया गया है कि कट्रीना और विकी शादी में इंडस्ट्री से किन-किन लोगों को न्योता भेजने वाले हैं वेल अभी बॉलिवूट की ये अदाकारा भायजान सलमान खान के साथ रूस में है जो अपनी अपकमिंग फिल्म टाइगर त्री की शूटिंग में बीजी है ऐसे में अब कयास लगाए जा रहे हैं कि शूटिंग के बाद ही फांस को एक बड़ा सा सर्प्राइज मिलेगा वैसे कुछी दिनों पहले ऐसी भी खबरी आई थी कि इन दोनों ने सगाई कर ली हैं जिसकी बाद सोशल मीडिया पर फांस उन्हें बदाई देने लगे हाला कि बाद में विकी के पिता ने इस खबर को खारिश कर दिया और ऐसे में सारे फांस के अर्मानों पर पानी फेर गया बतादी कि सगाई की खबर वाइरल होने के बाद बॉलिवुड लाइफ ने अपनी रिपोर्ट में इस बात का दावा क्या था कि दोनों में काफी बहसबाजी भी हुई और दोनों ही सगाई की खबर से काफी नाराज हुए वही इस बात की जानकारी नहीं लग सकी कि किसकी PR टीम ने सगाई की खबर लिग की क्योंकि विकी और कट्रीना दोनों के पास कई फिल्में हैं और दोनों चाहते हैं कि उनके काम के बारे में मीडिया में चर्चा हो ना कि रिलेशन्शिप के बारे में विल सगाई के बाद अब इनके शादी की खबरों ने बाजार गर्म हो चुका है। हाला कि विकी और कट्रीना की शादी पर कोई भी ओफिशल स्टेटमेंट सामने नहीं आया है। लेकिन अब तो फांज को इनकी शादी का बेसबरी से इंतजार रहेगा। वेल इस पर आपको क्या लगता है ये आप हमें जरूर बताईए नीचे कॉमेंट्स कीजिए और बॉलिवड नाव को सब्सक्राइब करना ना भूलिए।